रोपाई के पूर्व जब हम धान की पौध उखाड़ते हैं तो कुछ खास सावधानियाँ बरतनी चाहिए। सबसे पहले हमें जब पौध उखाड़नी है उसके एक दिन पहले खेत में पानी लगा दें, जिससे कि आपकी मिट्टी मुलायम हो जाएगी। फिर अगले दिन जब पौधशाला से पौध उखाड़नी है तब भी एक पानी उसमें लगाएँ, हल्की सिंचाई करें और पौध उखाड़ने का काम कर सकते हैं। पौध उखाड़ते समय ये ख़ास ध्यान रखना है कि एक साथ आप दो या तीन पौधे हाथ में लें और उनको उखाड़ें और ध्यान रखें कि पौधों की जड़ें न टूटने पाएँ। साथ ही जब हम पौध उखाड़ते हैं तो जो खरपतवार के पौधे हैं उनको भी पौध में शामिल ना करें, उनकी छटनी कर दें। यदि कुछ पौधे धान के पौधों के साथ उखड़ जाते हैं, मान लीजिए घास आ जाती है, तो फिर अलग से उसकी छटनी कर लें। छटनी करने के बाद ये जो आपकी पौध है ये रोपाई योग्य है और इसको आप तुरंत रोपाई में प्रयोग करें। अगर रोपाई में तुरंत आप प्रयोग नहीं कर सकते तो उसको आप किसी छायादार स्थान पर संग्रहित करके, इकट्ठा करके आप रख सकते हैं। लेकिन ध्यान रखना होगा कि उसमें पानी में किस पानी में रखें, जैसे कोई आपके नाला हो, कोई कोई छोटी नाली हो, उसमें पानी भर के छायादार स्थान हो और वहाँ पर आप इसको जड़ों को डुबोकर उसमें पौध को रख सकते हैं। या टाट का बोरा कोई ले लें, टाट के बोरे में लपेट के भी आप पौध को रख सकते हैं, लेकिन लंबे समय तक इसको ना रखें। कोशिश करें कि इसकी तुरंत रोपाई करें। और जब आप पौध उखाड़ते हैं तो ये भी ज़रूरी है कि उसको छोटे-छोटे बंडलों में आप बांट लें और फिर उसकी जो मिट्टी जड़ों पे लगी होती है उसकी साफ़ पानी से धुलाई भी करें, जिससे कि आपको पौध लगाने में आसानी होगी। इसके अलावा कभी-कभी नर्सरी में या पौधशाला में देखने में यह, ये आता है कि कुछ पौधे हमारे पीले पड़ जाते हैं और उनकी लंबाई ज़रूरत से ज़्यादा हो जाती है, यानी ये मान सकते हैं हम कि ये पौधे बकानी बीमारी से प्रभावित हैं। तो ध्यान रखें कि इस तरह के पौधे आप न उखाड़ें और जो बाकी स्वस्थ पौधे आपने उखाड़े हैं उनको बाविस्टीन के घोल में उपचारित करने के बाद रोपित करें। इसके लिए आप बाविस्टीन का घोल बना सकते हैं, एक ग्राम बाविस्टीन और एक लीटर पानी, यानी जैसे हमारा दस लीटर पानी है तो उसमें दस ग्राम बाविस्टीन पड़ेगी और ज़रूरत के हिसाब से आप घोल बना लें। और इसके बाद ये जो पौधे आपने उखाड़े हैं, छोटे-छोटे बंडल बनाए हैं, इनको करीब एक घंटा डुबो कर रखें और उसके बाद आप रोपाई करें तो बकानी बीमारी की जो तीव्रता है वो कम हो जाएगी।